दोस्तों सेंटोक्स में एक बार फिर मैं आपके सामने हाजर हूँ और मैं आपके लिए तीन प्यारी सी फ्रेग्रेंस लेकर आया हूँ स्पाइसी ओर्यांटल या फुजेर फ्रेग्रेंस कहें बहुती आउसम जो इनकी फ्रेग्रेंस है and these fragrances are for your upcoming autumn and winter तो एक fragrance के साथ साथ आपके skin को cozy या warm भी रखेंगी so दोस्तों without wasting any time let's begin our review जो हमारी पहली fragrance है आज की this is bodacious man, this is strictly for man दोस्तों बहुत से लोग आप में ऐसे हैं जुनों ने शमामा यूज किया होगा और पसंद भी उसे किया होगा so एक बहुत ही sophisticated kind of शमामा है बिलकुल हटके है there's an explosion of spices जैसा ही जैसे ही आप इसको अपने skin पे लगाएंगे तो दोस्तों सबसे पहले इसका एक color देख लें this is a dark colored perfume, oil you can see its color so दोस्तों review करने से पहले इसके जो ingredients है उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे तो ये mainly बना है cinnamon से cinnamon, your nutmeg, green cardamom, हलका सा bergamot जो यहां पर बिलकुल subdue हो रहा है cinnamon की वज़ा से then you have musk and tonka and some other spices as well तो दोस्तों overall ये एक spicy fragrance है, oriental fragrance है, बहुती खुबसूरत fragrance है especially उन लोगों के लिए जो हमारी इत्र वगरा उसको use करते हैं, उससे sensitize हो चुके हैं और जो शमामे को पसंद करते हैं, उद को पसंद करते हैं, टुबाय को notes को पसंद करते हैं उनको ये fragrance बहुती प्यारा लगेगा तो दोस्तो एक बार आपको दिखा दूँ तो जैसे ही आप इसे लगाएंगे एक बहुती प्यारी बिटर स्ट्वीट fragrance जो है ड्राइ और मस्की fragrance जो है, वो मिलेगी आपको और थोड़े से cozy notes, तो cinnamon जो है, वो बिल्कुल यहां पे impose कर रहा है and cinnamon के साथ-साथ बड़े ही प्यारे sweet जो green cardamum के notes है, मस्की notes है वो भी यहां पे बड़ी खूबसूरती के साथ, यहां पे fuse होएं इसके साथ and then, हलका सा जो एक citrus note है, bergamot की वज़ा से, में भी कुछ लोग उसे appreciate कर सके and then, यहां पे जो saffron है, बहुत ज़्यादा saffron है, जो इस fragrance को hold कर रहा है जो इसका spicy character है, उसको और भी ज़्यादा वो बढ़ा रहा है and then, you can feel those nutty, bitter, sweet notes of tonka, जो dark chocolate का note होता है वो मिल रहा है आपको and then, हलका सा animalistic character because of musk in it so overall, एक बहुती लाजवाब, बहुती नायाब perfume oil है जो आपकी personality को और भी ज्यादा निखार देगा तो दोस्तो, ऐसा perfume oil आप अपने pocket में रखना जरूर पसंद करेंगे और लगाना भी पसंद कर देंगे आप चाहे काम पे हो, कहीं जा रहे हो, आउट्यूंग कर रहे हो या किसी special occasion पे जा रहे हो definitely आपको बहुत सारे compliments मिलेंगे especially in fall and winter इस perfume oil को आप लगाएंगे दोस्तो जहां तक इसकी projection है, it's very loud and intense and longevity, जैसे मैंने इसे try किया it's more than 7 hours on your skin and कब्रों पे तो even after 12 to 18 hours I could sniff it बहुत ही प्यारी fragrance है voracious man, एक बार जरूर इसे try कीजिएगा तो दोस्तों, without wasting time let's move to our next fragrance which is Nirvana Nirvana is again a spicy fragrance लेकिन spices के साथ-साथ यहां पे आपको डेट सारी और चीज़ें भी लेंगी जैसे कि रोज है, आपके florals है, white florals है green herbs है and there is lot of citrus in this tobacco है इसमें तो दोस्तों, overall यह एक perfect blend है perfect blend हर किसी age के लिए है छोटे हो या बड़े हो कहीं भी आप लगा सकते हैं इसे तो overwhelm होने का कोई chance नहीं है दोस्तों again, यह एक all-weather perfume oil है लेकिन अगर आप इसे fall या winter में लगाएंगे तो probably इसके जो notes है, जो spicy notes है वो ज्यादा निखर के आएंगे and you will definitely be noticed एक dark colored perfume oil है दोस्तों एक बार फिर यहां पर जो spicy एक nature होता है cinnamon का एकदम वो जो उसकी एक peculiar penetrating or bittersweet जो बहुती powerful fragrance होती है वो यहां पर perfectly mix हो रही है with green herbs and rose and there are some woody notes as well और हलके हलके से tobacco के notes आपको बड़े sweet tobacco के notes आपको मिलेंगे and then in its dry down it becomes woody or mossy and वो जो sweetness है and वो जो cinnamon की एक अपनी वो जो fragrance है वो लगातार आपको dry down में भी मिलती रहीगी so overall एक बहुती बहुती बहतरीन perfum oil है दोस्तो एक बार इससे जरूर try कीजिए गा निर्वाना बड़ी प्यारी सी खुश्व है इसकी and definitely it's a head turner definitely for sure आपको बहुत सारे compliments मिलेंगे जब आप ये perfume oil लगा के अपने work पे जाएंगे या किसी party वगर आमें जाएंगे and of course अप meditate कर रहे हो और pray कर रहे हो तब भी आप इसे लगा सकते हैं so coming to a last perfume which is idol so दोस्तो ये थोड़ा perfume oil हटके है unisex perfume oil है यहां पे fruity notes है floral notes है and spicy notes है तो दोस्तो ये बहुत ही एक powerful perfume oil है definitely अब हलका सा इसे खोलेंगे dab करेंगे हलका सा तो camera के दूसरे corner पे जो बन्दा होगा वो definitely आपको notice करेगा तो यहां पे आपको initially raspberry and strawberry के notes मिलते हैं वो perfectly fit citrus के साथ mix हो रहे हैं and then you can feel that rose and patchouli और जो इसका dry down है एकदम spicy है एकदम woody है earthy है एक बहुती प्यारी सी fragrance है जो मेरे खायल से जो young generation है इसे ज्यादा पसंद करेगी वो चाहे colleges में हो या अपने schools में हो या कहीं पे भी गर पे या आउटिंग के लिए जा रहे हो तो इससे लगा सकते हैं बहुत सारे compliments मिलेंगे for sure तो एक बार जरूर इससे भी try कीजिएगा दोस्तो आइडल perfume तो दोस्तो ये तीनों perfume आइज़ आपको सेंट टॉक्स पे मिलेंगी मैं अपना जो इंस्टा का पेज है उसकी details डिस्क्रिप्शर में दे रहा हूँ और अपना WhatsApp नमर भी दे रहा हूँ तो कोई भी किसम की information चाहिए आपको इनके related तो क्याहिए आपको आपको चाहिए घाया रहा हूँ